रात के अंधेरे में एक पुराने हवेली में एक रहस्यमय गुफा छुपी थी वहां का माहौल डर का आबाद होता था लोग कहते थे कि उस गुफा में रहने वाली एक शुद्र गुडिया हर रात जिन्दा हो जाती थी और वहां के लोगों को डरा देती थी एक रात एक सासी युवक नामक आदित्य ने उस गुफा की तलाश में कदम रखा जब वह गुफा में पहुचा तो उसने एक पुरानी गुडिया को देखा जो रक्त से रंगी हुई थी वह गुडिया बोली तुमने यहां क्यों आया है आदित्य ने उससे कहा मैं यहां का रहस्य जानने के लिए आया हूँ गुडिया ने हंस्ते हुए कहा तुमने मेरी मदद कर सकते हो एक शर्त पर आदित्य ने सहमती दी और गुडिया ने बताया कि उसकी मौत का रास एक औरत की इर्शा के चलते हुआ था वह आदित्य को एक चहरे की तस्वीर दिखाई और कहा इस औरत को तुम्हारा सच्चा परीक्षन यहीं होगा अगली रात जब आदित्य गुफा में बापस लोटा वह उसी औरत का सामना करता है जिसकी तस्वीर उसे दिखाई गई थी सच्छी वह औरत उसकी अपनी मा थी जिसमें उससे इर्शा की थी औरत ने कहा तुने मेरी मौत की वज जैसे मेरी कुरिया